Hello champions, welcome to Fantasy CricBall World Cup 2023 में खेला जाने वाला 28वां ओडीआई मुकाबला जो कि खेला जाने वाला है बांग्लादेश वर्सेस नीदरलैंड के बीच में 28 अक्टूबर को ये मुकाबला दो बजे दोपहर में ईडन गार्डन कोलकाता में शेड्यूल्ड है। इस मैच की पूरी डिटेल में बात करेंगे गाइस, लेकिन उससे पहले बात करेंगे कल वाले मैच में हमारी क्या परफॉर्मेंस रही थी, हमारी टीम ने क्या परफॉर्म किया है, क्या रैंकिंग आई हमारी ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में हमने किस तरह से आग लगा के क्लीन स्वीप कराया। Guys last match Pakistan South Africa वाली बात हम कर रहे हैं गाइस, उस मैच में शम्सी हमारा ट्रंप प्लेयर था, इसके अलावा कुर्जी जिसको बहुत सारे लोगों ने ड्रॉप किया, लेकिन Fantasy CricBall ने आपको कुर्जी प्रोवाइड किया। हमारा कप्तान मार्को जानसन ने तीन विकेट साथ साथ बीस रन बनाए। एडम मार्करम को मैंने आपको ऑप्शन दिया था सीवीसी बना सकते हो, सद्दाब हमारे टीम में था, इसके अलावा वीसी हमने बाबर आजम बनाया था, जहां सारे लोग रिजवान के साथ गए थे हमने बाबर आजम बना के दिया था। तो गाइस बहुत अच्छी विनिंग कराई है, वन साइडेड क्लीन स्वीप हुआ और सारे प्रूफ, सारे स्क्रीनशॉट, सेम टीम जो आपको प्रोवाइड किया गया सेम टीम के क्या पॉइंट आए, कितनी विनिंग हुई है, सारी चीजें आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। उसके लिए आपको टेलीग्राम पे ज्वाइन करना पड़ेगा। ज्वाइन होने का मन नहीं है तो कोई बात नहीं है, लेकिन एक बार जाके देखना जरूर। लिंक डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, अगर लगेगा बात में सच्चाई है तो फिर ज्वाइन हो जाना और हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाना, क्योंकि back to back clean sweep करा रही Fantasy CricBall ने इस वर्ल्ड कप में एक नया रिकॉर्ड बनाया। इतनी ज्यादा मैचेस, जितने मैचेस CRICBALL ने विन कराए, इतने मैचेस किसी ने भी वर्ल्ड कप में विन नहीं कराए। और ये सारे बातें सिर्फ बोली नहीं जा रही है, प्रूफ के साथ आपके सामने है। आप पहले मैच से उठा के देख लेना, अब हम अट्ठाईसवें मुकाबले तक आ गए, आप सत्ताईस में से देख सकते हो कि तेईस से चौबीस मैच हमने क्लीन स्वीप कराया है गाइस। और इस मैच की अगर हम बात करें, यहाँ दोनों टीमें काफी ज्यादा बराबरी का टक्कर देखने को मिलने वाला है। इस मैच में कौन जीतने वाला है, कौन आपकी फैंटेसी में दिलाने वाला है सबसे ज्यादा पॉइंट, क्या लिटन दास इस बार यहाँ फ्लॉप होने वाले हैं या इस बार बल्ला बोलेगा, शंटो से कितनी पारी आएगी, सामने वाली टीम से मैक्स ओडाउड, विक्रमजीत सिंह से क्या इस मैच में बैटिंग से उम्मीद लगाई जा सकती है या फिर से ड्रॉप करना बेहतर रहने वाला है। ऑलराउंडर में बात करें तो शकीब अल हसन, मेहंदी हसन मिराज, कॉलिन अकरमैन, बास द लीडे में कैप्टन वाइस कैप्टन किसके साथ जाना है। अगर बात करें बॉलिंग की तो गाइज वहां पर हमारे पास मुस्तफिजुर, हमारे पास शोरिफुल इस्लाम, सामने वाली टीम से लोगन वैन बीक, मरवे, आर्यन दत्त, इतने सारे ऑप्शन हैं। अब इतने ऑप्शन में से हमारी बेस्ट इलेवन कैसे बनेगी और यहाँ पर टॉस का रोल क्या रहेगा, कौन सी टीम टॉस जीतने के बाद बैटिंग बॉलिंग करेगी, उसके अकॉर्डिंग टीम कैसे बनेगी। इसके साथ इस मैच की grand league team, venue stat, सारे ही खिलाड़ियों की रीसेंट परफॉर्मेंस क्या है, दोनों टीमों की bowling order, head to head record, grand league pick and trump card player, मतलब कि गेम चेंजिंग प्लेयर, ये सब कुछ आपको बताएंगे गाइस। लेकिन चैनल में नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन को कर लेना है ऑन, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन के टॉप आ जाए। और वर्ल्ड कप के सारे वीडियो में आपको गिव अवे स्पेशल वीडियो मिलती है, तो आप फ्री में गिव अवे ज्वाइन करो और बहुत सारे इंजॉय करो, जिससे आप एक कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो। गाइस वहां पर आपको कुछ नहीं करना है, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट करना है और दो इजी क्वेश्चन आएंगे, दोनों क्वेश्चन का जवाब सही सही देना है। कोई कंडीशन नहीं है। पहली कंडीशन आपको वीडियो पूरी देखनी है जिसका फायदा आपको मिलेगा। दूसरी कंडीशन आपको टेलीग्राम का मेंबर होना जरूरी है। तो गाइस नीचे सब्सक्राइब का बटन है, पहले सब्सक्राइब करना है चैनल को, उसके जस्ट ऊपर ऑप्शन दिखेगा मोर का। मोर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके फोन में ओपन होगा ये पेज। यहाँ पर आपको दिखेगी मेरे टेलीग्राम की लिंक। लिंक पे क्लिक करते ही आपके फोन में ओपन हो जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल। यहाँ से कर लेना है ज्वाइन। पचासी हजार से ज्यादा लोगों ने इतने जल्दी CRICBALL फैमिली पे विश्वास दिखाया है। गाइस आप भी मजबूर हो जाओगे अगर आप हमारी टीम जाके देख लोगे ज्वाइन होने के लिए और हमारी फैमिली में हमारे साथ जुड़ने के लिए, क्योंकि CRICBALL के तरफ से आपको हर एक मैच की फ्री फैंटेसी टीम प्रोवाइड की जाती है। dream11 team, चाहे ग्रैंड लीग की हो चाहे स्मॉल लीग की हो, फ्री सजेशन। अगर आपको किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन के बारे में अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम आती है related to your withdraw, related to your verification, तो हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन Fantasy CricBall का टेलीग्राम है, जिसपे आपको पूरा पैकेज फ्री में मिलने वाला है। एक भी रुपए किसी से चार्ज नहीं किए जाते हैं और ना ही कभी किए जाएंगे। गाइज ये मेरा दावा है कि यहाँ पर आपके साथ, बाकी आप फैमिली हो यार, जिस तरह का साथ प्यार विश्वास बनाया है आगे बनाए रखिएगा। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक कर देना यार, एक छोटा लाइक बनता है, एक सेकंड लगता है, वीडियो को लाइक कर दो। ये मैच खेलना कहाँ है, तो ये मैच खेलना है स्पोर्ट्स बाजी पे, क्योंकि जीएसटी फ्री ऐप है, आपको यहाँ पैसे नहीं देने एक्स्ट्रा पैसे, कंपनी खुद सारा जीएसटी बियर कर रही है, अपने साइड से पे करेगी। आप एज इट इज जैसे पहले खेलते थे आप वैसे ही खेलो। करना क्या और फायदा क्या है गाइज ना, यहाँ पर आपको मेगा जीएल में फ्री खेलने का मौका मिलेगा। सिर्फ आप जल्दी से डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, पहले स्पोर्ट्स बाजी डाउनलोड करना है, उसके बाद क्या करना है ना, मैं आपको बताती हूँ। आपको 500 का डिपॉजिट करना है और इसके साथ आपको ये कोड यूज करना है S B mega, S B mega code use करना नहीं भूलना। उसके बाद ये आपको मेगा लीग 5 लाख की फ्री खेलने को मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री। आपको फ्री कॉन्टेस्ट नहीं मिलना है जहां की आप कभी जीतोगे ही नहीं, आपको मेगा लीग फ्री खेलने को मिल रही है जहां आप कुछ ना कुछ तो जरूर जीतोगे। तो गाइस फटाफट जाओ डाउनलोड कर लो। एक चीज याद रखना है कि अगर वहां पर रेफर कोड नहीं दिखेगा तो रेफर कोड CRICBALL यूज जरूर कर लेना, ताकि कि आपकी कोई प्रॉब्लम आएगी तो उसका सॉल्यूशन हम आपको करके दें। चलिए गाइस बात कर लेते हैं मैच वेन्यू की, क्योंकि वर्ल्ड कप का पहला मैच है जो कि ईडन के मैच पे खेला जाना, ईडन के पिच पे कोलकाता में खेला जाने वाला। अगर हम बात करें वेन्यू की तो बैटिंग पिच हम सब जानते हैं, ईडन हमेशा से मानी गई है कि बैटर्स की फेवर में ही पिच हमेशा से नजर आई है। इसके अलावा अगर हम बात करें बॉलिंग अटैक में तो पेसर को काफी ज्यादा मदद मिलती है। जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस करेगी आपके स्पिनर भी गेम में आएंगे। आगे हम अगर बात करें यहाँ पर गाइस थोड़ा सा स्टार्ट देख लेते हैं तो टोटल देखो तो पिच पे 33 मैच खेले गए हैं, फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने ज्यादातर मैच जीते हैं। और ये ही मैं हमेशा आपसे बोलती हूँ कि ये स्टैट जहां आपके सामने आए आप समझ जाओ कि वो पिच बैटर की पिच है। Average score in first inning दो है। हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने बनाया 404 पे पाँच विकेट है। लोएस्ट स्कोर भी इंडिया ने बनाया है, दो एक सौ बीस पे दस विकेट है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दो सौ से नीचे का स्कोर पाँच बार, दो सौ से दो सौ उनचास का स्कोर आठ बार, ढाई सौ से दो सौ निन्यानवे ग्यारह बार, छह मैच यहाँ पर तीन सौ प्लस वाले भी हुए। पेस वर्सेस स्पिन में मैंने आपको पहले ही बताया कि पेसर को ज्यादा मदद मिलेगी। जो लास्ट मैच इस पिच पे खेला गया था श्रीलंका वर्सेस इंडिया के बीच में गाइस खेला गया था, ये मुकाबले की बात करें तो यहाँ पर देखो सोलह विकेटें गिरी थी। इंडिया ने चेस करते हुए इस मैच को जीता था। सोलह में से आपकी दस विकेटें निकाली थी आपके पेसर ने और मात्र पांच विकेट मिली थी आपके स्पिनर को। एक और मैच देखेंगे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जो खेला गया था, यहाँ पर इंडिया ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए जीता था। यहाँ बीस विकेटें गिरी थी। बीस विकेटों में से आप देखो बारह विकेटें निकाली थी आपके पेसर ने और यहाँ पर टोटल छह विकेटें निकाली थी आपके स्पिनर ने। एक थर्ड लास्ट मैच और देख लेते हैं, इंग्लैंड वर्सेस इंडिया, जहां पर कि इंडिया ने इंग्लैंड ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए मैच जीता था। सत्रह विकेटें यहाँ पर गिरी थी, जिसमें से आपकी तेरह विकेट मिली थी आपके पेसर को और स्पिनर की बात करें तो मात्र दो विकेट मिली आपके स्पिनर को। तो गाइस ये चीजें हैं, आप देख लो किस तरह का मैच हो रहा है और तीनों ही मैच में आपने देखा है कि पेसर ही यहाँ पर भी ज्यादा मतलब कि आपके पॉइंट आपकी फैंटेसी में दिलाने वाले हैं। बात करेंगे दोनों टीमों की क्या होने वाली है प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी। ओपन करते हुए नजर आएंगे तंजीद हसन, उनका साथ देते हुए देखेंगे Liton Das, back to back नजर आएंगे मेहंदी हसन मिराज, शंटो, शकीब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, महमदुल्लाह रियाद, नसूम अहमद, हसन महमूद, मुस्तफिजुर रहमान एंड शरीफुल इस्लाम। लास्ट मैच जो बांग्लादेश का खेला गया था गाइस, वो मैच अगर आपको याद होगा ना, वो मैच बांग्लादेश हारी जरूर थी, लेकिन हमारा ट्रम्प कार्ड प्लेयर थे वहां पर महमदुल्लाह। और उस मैच की भी टीम आप जाके उस डेट वाइज आप टेलीग्राम पे निकाल के चेक कर लेना और पूरे टेलीग्राम पे सबकी टीम चेक कर लेना कि किसी ने आपको महमदुल्लाह नहीं दिया था। Single channel fantasy CricBall ने आपको महमदुल्लाह वहां प्रोवाइड किया था और भाई शतक जड़ा था, वन साइडेड पॉइंट दिलाया था और हमारी वन साइडेड विनिंग भी हुई थी। इसके अलावा इस मैच में देखो लिटन दास की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा रहेगी। मेहंदी हसन मिराज, शकीब अल हसन अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करने आती है तो शंटो भी टीम में रहने चाहिए। बॉलिंग से यहाँ पर मुस्तफिजुर, शरीफुल इंपॉर्टेंट रहेंगे। महमदुल्लाह ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं क्योंकि सामने वाली टीम थोड़ी सी अगर बात करें बैटिंग में वीक है तो पहले अगर बल्लेबाजी करती है ना तो वहां पर स्कोर बनेगा ही नहीं ज्यादा। नीदरलैंड अगर पहले बल्लेबाजी करेगी, हम सबको पता है स्कोर ज्यादा नहीं बनेगा क्योंकि बांग्लादेश की बॉलिंग अटैक इनफ है। मतलब आप देख लो यहाँ पर हसन महमूद की बात कर लें, नसूम की बात कर लें, मुस्तफिजुर, शरीफुल, शकीब खुद इतनी अच्छी बॉलिंग करा लेते हैं, मेहंदी हसन मिराज बाकी की कमान संभालेंगे। तो गाइस यहाँ पर नीदरलैंड के स्कोर कम बनेगा और आपके बांग्लादेश के ऑलमोस्ट तीन चार खिलाड़ी उस मैच को जिता सकते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान में रखते हुए थोड़ी टीम बनानी है। बात करेंगे इन सारे खिलाड़ियों के आखिरी पांच मुकाबले के स्टार्स की और टीम के अगेंस्ट वेन्यू पे सब बातें करेंगे ताकि कि आपके लिए आसान हो जाए कि ग्रैंड लीग में किसको रखना है, किसको ड्रॉप करना है, स्मॉल लीग में किसके साथ सेफ जाना है। तंजीद हसन की अगर हम बात करें तो गाइस देखो यहाँ पर एक मैच चल रहे हैं, एक मैच ड्रॉप यहाँ पर चल सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात, लेकिन मैं तंजीद हसन के साथ नहीं जाने वाली हूँ, ग्रैंड लीग में जा सकती हूँ, स्मॉल लीग में मैं नहीं जाऊंगी। लिटन दास के साथ मैं इस मैच में जाऊंगी गाइस। यहाँ पर देखो ये भी एक मैच चल रहे हैं, यहाँ पर फिर एक मैच बहुत बड़ा स्कोर नहीं है, यहाँ पर थर्टी फोर्टी रन आ जाएगा जो हमारे फैंटेसी में इनफ है। शंटो की बात करेंगे, शंटो चार मैच से फ्लॉप है और इस मैच में शंटो के चलने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई है। आप ग्रैंड लीग में इनको वीसी भी बना के ट्राई कर सकते हो। मुझे लग रहा है इस मैच में शंटो जीएल की बेस्ट पिक रहने वाले हैं। आगे हम देख लेते हैं गाइस, इसके अलावा जो खिलाड़ी हैं मेहंदी हसन मिराज की बात करें सत्तावन, तीन wicket, zero wicket, zero wicket, दो विकेट लास्ट मैच में एक विकेट मिला था। एक आका दो विकेट तो एक आक देखो एक आध विकेट तो मिली जाएगी, रन से भी पॉइंट दे देंगे क्योंकि बैटिंग भी ऊपर आती है। शकीब की बात करेंगे चौदह रन तीन विकेट एक विकेट, चालीस रन एक विकेट एक विकेट, एक दो विकेट मैच में मिल रही है। नीदरलैंड के अगेंस्ट दो मैच खेला है, पंद्रह रन बनाया, तीन विकेट लिए। रहीम की अगर हम बात करें दो रन इक्यावन छाछठ अड़तीस आखिरी मैच में थे फ्लॉप। इस मैच में अगर ऊपर से विकेट जाती है तो यहाँ पर रहीम भी ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। तो रहीम को आपको कहाँ ट्राई करना है, रहीम को आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है क्योंकि नीदरलैंड की बॉलिंग अच्छी है। तो आप ये मत सोचना कि विकेट नहीं जाएगी। अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग आती है तो कंफर्म विकेट जाएगी और रहीम की बैटिंग भी आएगी ही आएगी यहाँ पर। लेकिन आप अगर आंकड़े देखो तो कुछ खास नहीं है। नीदरलैंड के सामने दो मैच में ग्यारह रन बने। नसूम की बात करेंगे एक विकेट एक विकेट एक विकेट, लास्ट दो मैच से विकेट नहीं मिली है, यहाँ पर विकेट कंफर्म मिलेगी। महमदुल्ला की बात करेंगे जीरो विकेट जीरो विकेट, इकतालीस रन छियालीस रन, लास्ट मैच में एक सौ ग्यारह रन इस मैच में हमने लिया था यार, और बहुत सारी विनिंग कराई थी वन साइडेड आपको। नीदरलैंड के अगेंस्ट एक मैच खेला, अट्ठाईस रन बनाया। बात करें हसन महमूद की तो एक एक विकेट इनको और लास्ट मैच में दो विकेट मिली है। फिर अगर यहाँ इंपॉर्टेंट बॉलर जो आपके रहेंगे वो जो एक्सपीरियंस के साथ मुस्तफिजुर रहमान की बात करेंगे जो कि फिर आखिरी दो मैच से फ्लॉप है और इस मैच में मुस्तफिजुर को तीन विकेट, दो से तीन विकेट कंफर्म मिलेगा, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। शोरीफुल इस्लाम को भी देखो, अगर आप तीन मैच से शोरीफुल भी ऑलमोस्ट फ्लॉप है, यहाँ पर भी शोरीफुल ग्रैंड लीग में एक अच्छी पिक हो सकते हैं और हालांकि शोरीफुल के साथ मैं स्मॉल लीग में भी जाने वाली हूँ। एक्स्ट्रा प्लेयर के आप स्टैट्स ले देख सकते हो, आप स्क्रीनशॉट ले लो। अगर बांग्लादेश की बॉलिंग ऑर्डर की बात करूं तो गाइज यहाँ पर पावर प्ले में बॉल डालने आएंगे हसन महमूद, शकीब, शोरीफुल, मुस्तफिजुर रहमान। मिडिल ओवर में बॉल डालेंगे मेहंदी हसन मिराज, शकीब, नसूम, मुस्तफिजुर रहमान। इसके अलावा डेथ में हसन महमूद, मुस्तफिजुर रहमान, शोरीफुल इस्लाम पूरे ओवर अपने कराएंगे। शोरीफुल इस्लाम के पूरे ओवर होंगे, मुस्तफिजुर के पूरे ओवर होंगे, हसन महमूद के भी ऑलमोस्ट चांस है पूरे ही ओवर होंगे। शकीब के यहाँ सात से आठ ओवर होंगे, ओवर कटेंगे, नसूम अहमद के ओवर कटेंगे गाइस। इसके अलावा जो ओवर कटेंगे वो आपके मेहंदी हसन मिराज में बढ़ सकेंगे।
तो ऐसे ये बॉलिंग ऑर्डर इनकी रहेगी टोटल। अब बात कर लेते हैं नीदरलैंड की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है। नीदरलैंड भी बहुत ही मतलब मैं बताऊं काफी अच्छी टीम है, बहुत इंप्रेस किया इस वर्ल्ड कप में, जिस तरह से साउथ अफ्रीका को भी हराया था। इस मैच में ओपन करने आएंगे विक्रमजीत सिंह, उनका साथ देते हुए देखेंगे मैक्स डाउट, फिर नजर आएंगे कॉलिन अकरमैन जो मेरे मस्ट पिक होंगे। बैस द लीड है सीबीसी का बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं नीदा मनरू, स्कॉट एडवर्ड आपके पास यहाँ पर विकेट कीपर में एक अच्छा ऑप्शन ग्रैंड लीग में बन सकते हैं। फिर Engelbrecht, van der Merwe, Logan van Beek, Aryan Dutt and Paul van Meekeren. यहाँ पर ये प्लेइंग इलेवन रहेगी जिसमें से अगर आप मेरे से चार खिलाड़ी पूछोगे तो वो चार खिलाड़ी मेरे ये चारों रहेंगे, Colin Ackermann, Bas de Leede, Merwe और लोगन वैन बीक। मर्वे और मिकरन में से आप किसी एक के साथ जा सकते हो। स्कॉट एडवर्ड पांचवें ऑप्शन होंगे। चार सात चार के कॉम्बिनेशन अगर आप टीम बना रहे हो वहां पर अगर पांचवा ऑप्शन होगा तो स्कॉट एडवर्ड, वो भी जबकि नीदरलैंड पहले बैटिंग करने आएगी तो वहां पर हम जाएंगे। तो गाइस आप स्क्रीनशॉट लेते जाओ क्योंकि बात करूंगी इन सारे खिलाड़ियों के स्टार्स की। रिसेंट फॉर्म अगर विक्रमजीत सिंह की देखें बावन बारह दो चार पच्चीस पूरा फ्लॉप चल रहा है। मैक्स आउट पूरे वर्ल्ड कप फ्लॉप रहे हैं, एक भी मैच में 20 प्लस भी नहीं बनाया। कॉलिन अकरमैन सत्रह रन दो विकेट, उनहत्तर रन, बारह रन एक विकेट, उनतीस रन एक विकेट, लास्ट मैच में थे फ्लॉप। यहाँ पर बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म करेंगे। आप कॉलिन अकरमैन को अपनी टीम से ड्रॉप मत करना, ग्रैंड लीग की एक आध टीम में इनको आप वीसी भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा अगर हम गाइज यहाँ पर देखें बेस्ट द लीड है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है नीदरलैंड के खेमे से, सड़सठ रन चार विकेट, अट्ठारह रन एक विकेट, दो विकेट, लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, उससे पहले फ्लॉप थे। तो गाइस यहाँ देखो विकेट भी आएगी, रन भी बनेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। बेस्ट द लीड है। नीदा मनरू की बात करेंगे पूरे फ्लॉप है, मैं इनके साथ नहीं जाने वाली हूँ, इनको करेंगे ड्रॉप सीधे सीधे बिना डाउट के। स्कॉट एडवर्ड जो कि मैंने कहा इनको आप ट्राई कर सकते हो, ये आपको बैटिंग से देखो पॉइंट दिला सकते हैं क्योंकि अच्छी बैटिंग कर लेते हैं और बांग्लादेश के खिलाफ थोड़ा अच्छा बैटिंग कर लेंगे मुझे लग रहा है। मरवे की बात कर लेते हैं, जीरो विकेट दो विकेट दो विकेट। देखो लास्ट दो मैच में वैन डर मर्वे को विकेट नहीं मिली है, इस मैच में विकेट कंफर्म मिलेगी और इवन मैं मुझे लग रहा है बैटिंग से भी आपको पॉइंट मरवे दिला सकते हैं। वैगन बीक की बात करें अगर हम लोगन वैन बीक की तो यहाँ दो विकेट एक विकेट तीन विकेट, यहाँ देखो उनसठ रन मारा था, लास्ट मैच में चार विकेट निकाली है। लोगन वैन बीक चाहे टीम स्मॉल लीग की हो चाहे टीम ग्रैंड लीग की हो, ड्रॉप नहीं करना है, हर एक टीम में जगह देनी है गाइस, क्योंकि ये आपका टी ट्वेंटी नहीं है कि चार ओवर डालेंगे विकेट मिली ना मिली, दस ओवर पूरे डालेंगे और विकेट कंफर्म लेके जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा एंजल ब्रेच की बात करेंगे नौ रन उनतीस रन उन्नीस रन सत्तर रन और लास्ट मैच में मारा था ग्यारह रन। इसके अलावा आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर आर्यन दत्त की एक विकेट दो विकेट जीरो विकेट तीन विकेट एक विकेट। विक्रम की बात करेंगे एक विकेट दो विकेट दो विकेट एक विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली थी, एक विकेट से दो विकेट मिक्रन को इस मैच में देखो एक विकेट तो कंफर्म आएगी। तो ये बात हो गई है हमारी प्लेइंग इलेवन की। एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स भी आप देख लो, अगर कोई चेंज होता है तो आपके पास प्रॉपर स्टैट्स होना चाहिए। अगर बात करें नीदरलैंड की बॉलिंग ऑर्डर क्या रहने वाली है तो गाइज यहाँ पर पावर प्ले में आपके बॉल डालने वाले हैं Logan van Beek, Ackermann, Aryan Dutt, Paul van Meekeren. इसके अलावा मिडिल में बॉल डालेंगे Vikramjit Singh, Aryan Dutt, Bas de Leede, van der Merwe, Colin Ackermann. Death में बॉल डालेंगे Bas de Leede, Aryan Dutt, Paul van Meekeren and Logan van Beek, जिसमें से लोगन वैन बीक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे आपके, कॉलिन अकरमैन क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों की वजह से। इसके अलावा बैस द लीडी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। चौथे खिलाड़ी अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं मरवे और आर्यन दत्त में थोड़ा कंफ्यूज हूँ। हालांकि मैं इस मैच में मरवे के साथ ग्रैंड लीग में आपको बोलूंगी क्योंकि लास्ट दो मैच से फ्लॉप है, यहाँ पर चलने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो गाइज ये बात हुई है प्लेयर्स परफॉर्मेंस की। अब बात कर लेते हैं एज अ टीम परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों टीमों ने आपस में दो मैच आमने सामने खेला है और एक एक मैच दोनों ही टीम ने जीता है। तो आप ऐसा कुछ वन साइडेड इस मैच को बिल्कुल भी समझने की गलती मत करना, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया था नीदरलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच में, वो मैच बांग्लादेश जीती थी और आखिरी मैच का भी प्रेडिक्शन हमारा सही हुआ था। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था पाकिस्तान जीतने वाली है, मैंने बोला था साउथ अफ्रीका जीतेगी और जीती भी भाई। यहाँ पर देखो अगर इस मैच में बात करें वो नीदरलैंड का तो वो उस टाइम का कोई भी प्लेयर नहीं खेल रहा है, लेकिन सामने वाली टीम से सकीब ने विकेट लिया था। उससे एक पहले मैच 2010 में दोनों टीमें खेली थी, वहां पर नीदरलैंड ने वो मैच जीता था, वहां पर बरेसी ने परफॉर्म किया था जो कि अभी नहीं खेले हैं, सकीब ने लेकिन यहाँ भी विकेट लिया था, रन भी बनाया था और महमदुल्ला ने भी ठीक ठाक बैटिंग करी थी। तो आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर क्योंकि प्लेयर्स वो प्लेयर अब टीम में है नहीं जो प्लेयर उस टाइम खेले थे, तो बहुत ज्यादा स्टैट्स तो आपको मिलेगा नहीं, लेकिन इस मैच में किसके जीतने के चांसेस ज्यादा रहने वाले, क्या प्रोबेबिलिटी, विनिंग प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो मुझे जो लगता है कि बांग्लादेश इस मैच को जीतने वाली है, ऐसा मुझे लगता है। आपको क्या लगता है कौन जीतने वाला है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो नीदरलैंड आखिरी पांच में से जीती है एक मैच। वहीं बात करें अगर यहाँ पर हम बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश आखिरी पांच में से जीती है एक मैच। तो अगर दोनों टीमों की आप कंपेयर करोगे तो पलड़ा बराबर हो चुका है। तो क्या लग रहा है कौन जीतने वाला है, मैंने तो बता दिया, आप भी बता देना, भूलना नहीं है गाइस। जब बात हो ही गई है यहाँ पर, मैंने आपको अपनी प्रोबेबिलिटी बताई दी है, तो पैसे भी बनाएंगे हम, पैसे बनाएंगे हम स्पोर्ट्स बाजी पे, जहां पर आपको बहुत easy easy question live match में, पहले से कुछ डिसाइडेड नहीं, लाइव मैच में आप खेलोगे guys. Netherland will win the match against Bangladesh. क्या नीदरलैंड बांग्लादेश के अगेंस्ट ये मैच जीतेगी? अगर आपको लगता है कि ये प्रोबेबल चांस हो सकता है तो आप बिड कर सकते हो यहाँ पर ट्रू पे। अगर आपको लगता है कि नहीं जीतेगी, बांग्लादेश जीतेगी, तो आप यहाँ पर फॉल्स कर देना। सिर्फ ट्रू फॉल्स करना है, कुछ नहीं करना है गाइज, और बहुत सारे पैसे बना सकते हो। और ये मौका सिर्फ आपको स्पोर्ट्स बाजी पे मिल रहा है, ठीक है, तो फायदा उठाओ इन चीजों का और बहुत सारे पैसे बनाओ। इसके अलावा आप यहाँ पर स्टॉक भी परचेस कर सकते हो, आप स्टेक ले सकते हो प्लेयर्स के साथ। अगर आपको लगता है कि जो भी प्लेयर, अगर शकीब इस मैच में ज्यादा पॉइंट दिलाएंगे या सामने वाली टीम से कोई प्लेयर ज्यादा पॉइंट दिलाए, जो भी अगर आपको लगता है बैस the लीडी या सकीब की बात कर ले, अगर आपको लगता है बैस the लीडी ज्यादा पॉइंट दिलाएंगे तो आप इनको गो लॉन्ग कर देना, अगर आपको लगता है नहीं दिलाएंगे तो यहाँ पर गो शॉर्ट। अगर आपको लगता है सकीब कम पॉइंट दिलाएंगे तो शकीब को करना है गो शॉर्ट। हालांकि मुझे मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज हूँ, लेकिन अगर मैं दोनों में कंपेयर करूँ मुझे लगता है बास the लीडी इस मैच में ज्यादा पॉइंट सकीब से दिलाएंगे, ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है गाइस, बाकी मैं कंफर्म कुछ भी नहीं बोलने वाली हूँ। तो चलिए बात कर लेते हैं इस मैच की मेरी best fantasy team. Wicket keeper में लिटन दास, बैटिंग सेक्शन में शंटो, तंजीद हसन, विक्रमजीत सिंह, ऑलराउंडर में हम जाएंगे सकीब अल हसन, कॉलिंग करमन, बास the lady and Mehdi Hasan Miraz के साथ। बॉलिंग सेक्शन की बात करें लोगन वैन बीक, हसन महमूद, यहाँ पर सोलिफुल इस्लाम बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। हसन के जगह पे आप मुस्तफिजूर के साथ जा सकते हो गाइस। और यहाँ पर अगर हम बात करें तंजीद की जगह पे आप यहाँ पर स्कॉट एडवर्ड को भी ट्राई कर सकते हो, ये एक चेंज हम कर सकते हैं। बाकी कैप्टेंसी के बेस्ट एंड सेफ ऑप्शन रहेंगे साकिब। बीसी के लिए आप बास the lady के साथ जा सकते हो। अदर ऑप्शन में मैं यहाँ पर मेहंदी हसन मिराज या लोगन वैन बीक को भी देखती हूँ। ग्रैंड लीग में हमारे पास लिटन दास भी हो सकते हैं। स्क्रीनशॉट लो गाइस, सेम टीम के साथ जाओ, जबरदस्त विनिंग करो। इस मैच में विनिंग कंफर्म है। लास्ट मैच बोला था हंड्रेड परसेंट जीत के दिखाया, इस मैच में भी आपको वादा कर सकती हूँ कि इस मैच में कंफर्म विनिंग कराने वाली हूँ। बाकी गाइस देखो ग्रैंड लीग पिक क्या रहने वाली है इस मैच की, क्योंकि हमको ग्रैंड लीग में विनिंग करनी है। और इस मैच में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मैच है, मैंने चार पिक लेके आई हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक है ये मेरी ग्रैंड लीग के लिए, ये कोई ट्रम्प प्लेयर की नहीं है। तो यहाँ पर गाइस मुझे जो लग रहा है इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन आपको ग्रैंड लीग में जाना चाहिए। मेहंदी हसन मिराज, बास the lady, Shakib और लोगन वैन बीक, ये चार मेरे फिक्स प्लेयर हैं जिनको पहले तो आपको अपनी सारी टीम में जगह देनी है और सीवीसी भी इन्हीं में से बनाना है। तो ज्यादा दिमाग नहीं चलाना है कि एकदम से आउट ऑफ कवरेज जाके कोई टीम बना दी है। गाइस बहुत सारे मैच होते हैं जिसमें हम बहुत आउट ऑफ बॉक्स जाके चीजें सोचने लगते हैं, लेकिन वैसा नहीं होता है। हर बार ऐसा नहीं कि विराट कोहली हर बार फ्लॉप होंगे या हर बार चलेंगे। तो गाइस बहुत बार आप सोचते होंगे सबने विराट कोहली को कैप्टन बनाया होगा तो यहाँ विराट कोहली फ्लॉप होने वाले, लेकिन विराट कोहली उस मैच में शतक मार के जाता है। तो गाइस उसी तरीके से इस मैच में भी आपके इन्हीं चारों में से कोई दो तीन खिलाड़ी होंगे जो सबसे ज्यादा पॉइंट दिलाएंगे। तो कोशिश करना किसी भी सीन में से ट्राई करना, बाकी अपनी प्रोबेबिलिटी लगा लेना। जो सेफ प्लेयर बताएं उनके साथ आपको जाना है स्मॉल लीग में, जो रिस्की प्लेयर बताएं उनके साथ ग्रैंड लीग में। बाकी मेरी फाइनल टीम आएगी मेरे Telegram channel Fantasy CricBall पे, जिसकी लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो आप जाओ अच्छे अच्छे कमेंट करो वीडियो के लिए और वहां पर आपको लिंक भी मिल जाएगी, तो चैनल पे ज्वाइन भी हो जाना। और आज का हमारा गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है इस मैच में, प्लेयर ऑफ द मैच कौन बनेगा, मतलब कि आपके फैंटेसी में इस मैच में सबसे ज्यादा पॉइंट कौन दिलाने वाला है। और सेकेंड क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच में मोस्ट विकेट टेकर बॉलर कौन होगा, सबसे ज्यादा विकेट कौन निकाल के देगा। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको सही सही कर देना है, हैशटैग लगा देना नीदरलैंड वर्सेस बांग्लादेश। तो गाइज बस इतना ही करना है, बहुत इजी है, आंसर कर दो, हैशटैग लगाना मत भूलना। तो आज के लिए बस इतना ही, हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट मैच की पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना, लेकिन सबसे पहले करना है चैनल को सब्सक्राइब और अच्छे अच्छे कमेंट करके बताना है वीडियो कैसी लगी। इसके साथ ही साथ आप इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।